केजरीवाल और आम आदमी पार्टी के भ्रष्टाचार को रोकने के लिए कानून पास। अधिकांश rajya sabha सदस्यों ने दिल्ली के मुख्यमंत्री सीएम arvindkejriwal का समर्थन नहीं किया और rajya sabha ने 7 अगस्त को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार संशोधन विधेयक 2023 पारित किया, जिसने इस विषय पर अध्यादेश की जगह ली। प्रधानमंत्री narendra modi की केंद्र सरकार ने केजरीवाल सरकार में बढ़ते भ्रष्टाचार को रोकने के लिए मई 2023 में एक अध्यादेश पेश किया था। केजरीवाल इस अध्यादेश को rajya sabha में फेल कराने के लिए विपक्षी दलों का समर्थन हासिल करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन केजरीवाल, जो आम आदमी पार्टी आप के शीर्ष नेता भी हैं, विफल रहे। चूंकि केजरीवाल अपने और अन्य आप नेताओं के खिलाफ भ्रष्टाचार के मामलों को बेईमानी से बंद करने के लिए दिल्ली में अधिक शक्तियां चाहते थे, इसलिए मोदी सरकार ने यह नया कानून पारित किया है जो केजरीवाल को दिल्ली में उनकी प्रशासनिक शक्तियों से वंचित करता है। अब नए कानून के बाद केजरीवाल दिल्ली के नौकरशाहों को नियंत्रित नहीं कर पाएंगे। इस प्रकार वह उन्हें अपने और अपनी पार्टी के नेताओं के खिलाफ अपराध और भ्रष्टाचार के मामलों को वापस लेने के लिए मजबूर नहीं कर पाएंगे। अब उपराज्यपाल एलजी दिल्ली के प्रशासनिक प्रमुख होंगे। हालांकि भ्रष्ट राजनेताओं से भरी मुख्य विपक्षी पार्टी कांग्रेस ने अध्यादेश को हराने के लिए आप और केजरीवाल का समर्थन किया, लेकिन दिल्ली में कांग्रेस के कुछ स्थानीय नेता खुले तौर पर केजरीवाल के भ्रष्टाचार के बारे में बोलते हैं। उदाहरण के लिए, दिल्ली कांग्रेस के एक वरिष्ठ नेता अजय माकन ने जून में कहा था कि केजरीवाल को बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार में शामिल होने के लिए जल्द ही जेल भेजा जाएगा। माकन ने एक लंबे ट्वीट में कहा कि केजरीवाल के कुछ सहयोगियों की तरह, जो पहले से ही भ्रष्टाचार के अपने कृत्यों के लिए जेल में हैं, केजरीवाल भी जेल जाएंगे। दिल्ली में कांग्रेस के कई नेताओं का मानना है कि केजरीवाल की आप पार्टी को समर्थन देने का मतलब भ्रष्टाचार को समर्थन देना है।
लेकिन वरिष्ठ कांग्रेस नेतृत्व ने भ्रष्टाचार के कई मामलों का सामना कर रही केजरीवाल की आप से हाथ मिलाने के लिए दिल्ली कांग्रेस के नेताओं और कार्यकर्ताओं की भावनाओं की अनदेखी की। केजरीवाल और उनके आप सहयोगियों के खिलाफ भ्रष्टाचार के विभिन्न मामलों में कई शिकायतें दर्ज की गई हैं। इन मामलों में दिल्ली शराब घोटाला, स्कूल निर्माण घोटाला, मनी लॉन्ड्रिंग मामले, हाउसिंग सोसाइटी घोटाला और केजरीवाल द्वारा अपने घर के नवीनीकरण पर भारी सार्वजनिक धन का दुरुपयोग शामिल है। केजरीवाल के साथ केंद्रीय जांच ब्यूरो सीबीआई और प्रवर्तन निदेशालय ईडी की जांच रिपोर्ट में जिन अन्य आप नेताओं के नाम सामने आए हैं, उनमें सत्येंद्र जैन, मनीष सिसोदिया, संजय सिंह और राघव चड्ढा शामिल हैं। जैन और सिसोदिया भ्रष्टाचार के अपने कृत्यों के लिए पहले ही जेल जा चुके हैं। उम्मीद की जा रही है कि भोले भाले पत्रकारों द्वारा आयोजित तथाकथित प्रेस कॉन्फ्रेंस में जोर शोर से झूठ फैलाने वाली आम आदमी पार्टी की एक महिला राजनेता को जल्द ही कानून प्रवर्तन एजेंसियों द्वारा पूछताछ के लिए बुलाया जाएगा। इसी तरह punjab में मुख्यमंत्री bhagwant mann के नेतृत्व में आप नेताओं को गिरफ्तार किया जा सकता है और जेल भेजा जा सकता है, क्योंकि सिसोदिया की संदिग्ध दिल्ली शराब नीति punjab में भी लागू की जा रही है। शिरोमणि अकाली दल के अध्यक्ष सुखबीर सिंह बादल ने punjab के राज्यपाल से राज्य की आप सरकार द्वारा किए गए 500 करोड़ रुपए के कथित शराब नीति घोटाले की जांच कराने का आग्रह किया है। हालांकि केजरीवाल और उनके बेईमान आप सहयोगी अपनी पीठ थपथपाते रहते हैं, लेकिन उन्होंने दिल्ली को नर्क बना दिया है। केजरीवाल और आप के कई अन्य नेता जहां जांच का सामना कर रहे हैं, वहीं दिल्ली के उपराज्यपाल विनय सक्सेना ने केजरीवाल द्वारा अपने घर के नवीनीकरण पर सार्वजनिक धन के कथित गबन की जांच के आदेश दिए हैं। आम आदमी पार्टी के नेता दिल्ली में अपने काम के बारे में सरासर झूठ बोलते हैं। सच्चाई यह है कि दिल्ली के स्कूलों में शिक्षा का स्तर खराब है और केजरीवाल जिन मोहल्ला क्लिनिकों की प्रशंसा करते हैं, वे बुरी स्थिति में हैं।
दिल्ली में पानी, बिजली और परिवहन जैसी बुनियादी सुविधाओं का अभाव है। एक ओर जहां शहर बदबूदार घरेलू कचरे से अटा पड़ा है, वहीं यह एक विशाल कूड़ेदान बन गया है क्योंकि घरों में मच्छरों के झुंड पनपते हैं, जिससे दिल्ली के निवासियों का जीना दूभर हो गया है। इस बीच एक नई वैश्विक रिपोर्ट, पारिस्थितिक खतरा रिपोर्ट 2022, पारिस्थितिक खतरों, लचीलापन और शांति का विश्लेषण ने दिल्ली में एक आसन्न पारिस्थितिक आपदा की चेतावनी दी है। रिपोर्ट में कहा गया है कि खराब बुनियादी ढांचा, घातक वायु प्रदूषण, कमजोर नियामक ढांचा और प्रशासनिक विफलता जैसे कारक दिल्ली को 30 मिलियन से अधिक की आबादी के लिए अस्थिर बनाने जा रहे हैं। जैसा कि केजरीवाल एक चालाक राजनेता हैं, वह दिल्ली के भोले भाले मतदाताओं से झूठ बोलकर चुनाव जीतते हैं। अधिकांश अन्य बेईमान राजनेताओं की तरह केजरीवाल और आप अपने काम को झूठा दिखाने के लिए फर्जी विज्ञापनों पर जनता के सैकड़ों करोड़ रुपए खर्च करते हैं। इस प्रकार वे भ्रामक रूप से चुनाव जीतने के लिए मतदाताओं की आंखों में धूल झोंकते हैं, जिनमें से अधिकांश अनपढ़ हैं। इसके अलावा केजरीवाल कुछ लालची वकीलों को जनता के करोड़ों रुपए का भुगतान भी कर रहे हैं, जो अदालतों में उन्हें और अन्य आप नेताओं को बचाने की कोशिश करते हैं। चूंकि केजरीवाल को आम आदमी पार्टी के भ्रष्टाचार के मामलों को निपटाने के लिए सार्वजनिक धन खर्च नहीं करना चाहिए, इसलिए यह भ्रष्टाचार का एक रूप है जो केजरीवाल बेईमान वकीलों के साथ मिलकर करते हैं, विशेष रूप से जो कांग्रेस पार्टी से संबंधित हैं। हालांकि केजरीवाल और आप के अन्य नेता rahul gandhi सहित कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं के खिलाफ काफी अपमानजनक रहे हैं। कांग्रेस ने केजरीवाल का समर्थन करने का फैसला किया है क्योंकि वह चाहती है कि aam aadmi party इंडिया नामक एक विपक्षी समूह में शामिल हो जाए, जो 2024 का lok sabha चुनाव संयुक्त रूप से लड़ने की योजना बना रहा है। कांग्रेस के इस फैसले से दिल्ली और punjab में पार्टी के फिर से उभरने की संभावना खतरे में पड़ जाएगी, जहां आपका शासन है, और इन दोनों राज्यों में कांग्रेस और आप के बीच कड़ा मुकाबला है।
जाहिर है, दिल्ली और punjab में कांग्रेस कार्यकर्ता भी हतोत्साहित होंगे क्योंकि वे आपके साथ किसी भी गठबंधन के प्रतिकूल परिणामों के बारे में शीर्ष नेतृत्व को चेतावनी दे रहे हैं। कांग्रेस ने आपके साथ एक गंदे समझौते पर सहमत होने का जोखिम उठाया है, लेकिन यह निश्चित नहीं है कि केजरीवाल lok sabha चुनाव में कांग्रेस का समर्थन करेंगे या नहीं, क्योंकि केजरीवाल और अन्य आप नेता अपने अनैतिक व्यवहार के लिए जाने जाते हैं। aam aadmi party और कांग्रेस के बीच अपवित्र गठबंधन के परिणामस्वरूप संयुक्त विपक्षी समूह के lok sabha चुनाव जीतने की संभावना भी काफी कम हो गई है। यह modi और भाजपा को 2024 के lok sabha चुनाव को आसानी से जीतने में मदद करेगा। इस कहानी की पटकथा और निर्माण राकेश रमन ने किया है, जो एक राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता पत्रकार और मानवतावादी संगठन RMN Foundation के संस्थापक हैं। आजकल वह कई समाचार साइटों पर अपनी वैश्विक समाचार सेवाएं चला रहे हैं, जो राजनीति, व्यवसाय, प्रौद्योगिकी, मनोरंजन और शिक्षा जैसे विषयों को कवर करते हैं। आप इस वीडियो के तहत दिए गए संबंधित लिंक देख सकते हैं और अधिक जानकारीपूर्ण वीडियो देखने के लिए RMN YouTube channel की सदस्यता ले सकते हैं। आपसे हमारी RMN news service को दान करने का भी अनुरोध है, जबकि दान लिंक नीचे दिया गया है। धन्यवाद।